एक तरफ जहां कुम्ब की तैयारियों को लेकर सुबई के मुख्यमंत्री महंत स्रीयोगी आदित्यनात और उनके दर्जनों मंत्री मेला प्रसासन के साथ समिक सा बैठक कर चुके हैं वही 2019 के कुम्ब मेले की तैयारी जोर सोर से हो रही है मेला सुरू होने से पहले ही सादूों का दर्द चलका आवाहन अखाड़ा परिसत के पवंजी महराज ने बताया कि सरकार को मेले के लिए 5,000 करोड से ज्यादा मेले की व्यवस्ता के लिए दिया है लेकिन सादू संतों का खाद्यान, चामगरी और रोजमर्रा की जरूरत सामानों के लिए अभी तक कोई सरकारी दुकान नहीं है पवंजी महराज ने बताया कि सरकार 5,000 करोड से ज्यादा पैसे खर्च कर रही है लेकिन एक तिहाई पैसा अपने प्रसासन वाधिकारियों के उपर ही खर्च कर रही है उन्हों ने बताया कि यहां के कुछ दुकानदार प्रयागराज जिले को बदनाम कर रहे हैं प्रयागराज जिले में बाहर से आए हुए सादू संतों से किसी भी सामान को खरीदने पर रेट से दो गुना ज्यादा पैसे ले रहे हैं पवंजी महराज ने बताया कि इसकी लिखित शिकायत मेला प्रसासन से भी की गई है बावजूद इसके भी कोई कारिवाही नहीं हुई जिसके कारण सादू संतों में भारी आकरोस देखने को मिला आपको बता दे कि सरकार दुआरा पहले ही 175 देसों को निमंतरन भेजा जा चुका है और विश्वा के सबसे बड़े मेलों में से एक कुम्ब मेले का नियो तस्वीकार करते हुए कुम्ब की शुरुवात से पहले ही 171 देसों के महानुभव आभी चुके हैं और अनुमान ये भी लगाया जा रहा है कि 10 लाक विदेसी परियटकों की आजाने की संभावना बताई जा रहे हैं वहीं कुम्ब शुरु होने को और कुम्ब के मेले की तैयारी अभी तक पूरी नहीं हो पाई है प्रयाग राज से 37 गुपता की रिपोर्ट समाचार इंडिया न्यूस प्रयाग राज